जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 23 जुलाई 2021 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए 23 जुलाई का दिन कैसा रहेगा, इस दिन क्या शुभ तिथि होगी, क्या नक्षत्र होंगे, क्या योग बनेंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से इस वीडियो में। बस आगे बढ़ने से पहले छोटा सा ही निवेदन है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेट कर दें, इससे क्या होगा, हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सकेगी। तो सबसे पहले इस दिन की तिथि, नक्षत्र, योग की बात कर लेते हैं। अब ये जो दिन है शुक्रवार का दिन है, जो माँ लक्ष्मी को समर्पित होता है। चतुर्दशी तिथि है सुबह दस बजकर तैंतालीस मिनट तक, उसके बाद पूर्णिमा तिथि प्रारंभ होगी। इस दिन पूर्व साढ़ा नक्षत्र रहेगा और योग इस दिन एक तो पूरा दिन रवि योग बनेगा, वैधृति नाम का योग भी बनेगा, साथ में पुष्य योग भी बनेगा। चंद्रमा की स्थिति धनु राशि में है, धनु राशि में है चंद्रमा और सूर्य कर्क राशि पुष्य नक्षत्र में चल रहे हैं। इस दिन का जो अभिजीत मुहूर्त है वो सुबह ग्यारह बजकर सैंतीस मिनट से दोपहर बारह बजकर इकतीस मिनट तक रहेगा। इसके अलावा इस दिन ये जो दिन है ये बेहद शुभ समय रहेगा। अगर आप शुभ समय की बात करें सुबह के वक्त तो दस बजकर चौवन मिनट से सुबह के और दोपहर बारह बजकर तैंतीस मिनट तक शुभ समय होगा किसी भी कार्य को करने के लिए। अब ये चतुर्दशी तिथि का दिन है और चतुर्दशी तिथि के दिन आप अगर कोई भी शुभ कार्य करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आज का दिन हर दृष्टि से शुभ फलदायी है। फिर चाहे आपको गाड़ी खरीदनी हो, मकान खरीदना हो, वस्त्र खरीदने हो, आभूषण खरीदने हो, तो ये दिन बड़ा ही शुभ रहने वाला है। और शुक्रवार का दिन कुछ लोगों के लिए तो बहुत ही भाग्यशाली रहेगा, तुला राशि के लोगों के लिए। तो उन लोगों की बात कर लेते हैं। लंबे समय से आपको अगर कामकाज की वजह से थकान हो रही थी या किसी भी तरह का तनाव चल रहा था, तो आज इन सब के लिए आराम का दिन होगा। आप उस थकान को दूर कर पाएंगे, उस तनाव को दूर कर पाएंगे। इन परेशानियों से स्थायी तौर पर निजात मिल सकता है आपको और आपकी जीवन शैली में बदलाव भी होगा। और बदलाव लाने के लिए भी ये जो समय है एकदम परफेक्ट समय है। जिन लोगों ने कहीं निवेश किया था तो उनको इस दिन थोड़ा सा सावधानी रखनी होगी, क्योंकि कहीं से आपको अचानक से ऐसी चीज़ें सुनने को मिल सकती हैं कि आपकी इस चीज़ में हानि होने वाली है या ऐसी स्थितियां हैं। तो आपको सभी बातों पर ध्यान रखना है, सभी बातों पर गौर देना है, तब किसी आ, मामले में आपको आगे बढ़ना है, वरना ये परेशानी आपको दे सकती हैं चीज़ें।
आपके बच्चे आपको अपनी उपलब्धियों से गर्व का अनुभव कराएंगे। शिक्षा के क्षेत्र में है तो शिक्षा के ज़रिए से, अगर वो करियर के क्षेत्र में है तो अपने करियर के ज़रिए से आपको गर्व की अनुभूति कराएंगे। अचानक से कोई सुखद संदेश मिलेगा जो आपको ऐसा एहसास कराएगा जैसे नींद में मीठे सपने का एहसास होता है। ये सुखद संकेत आपके पूरे परिवार को खुश कर देगा। अगर नई साझेदारी आप करना चाहते हैं तो आज का दिन बहुत अनुकूल है, विशेष रूप से फलदायी है। आज के दिन आप नई साझेदारी में भी काम शुरू कर सकते हैं और उस काम में आपको बढ़त भी देखने को मिलेगी। नए एसोसिएशन में प्रवेश कर सकते हैं। आप अपने कामों को लेकर, अपनी योजनाओं को लेकर, अपने व्यवसाय को लेकर काफ़ी उत्साहित रहेंगे, आश्वस्त रहेंगे। ऐसे में भविष्य को लेकर कुछ योजनाएं बनाएंगे और भविष्य में किस तरह से आप इन सबको पूर्ण रूप से सफलता प्राप्त कर सकते हैं, इस बारे में भी आपका जो आपकी चर्चा हो सकती है। अगर कोई कानूनी मामला आपका लंबित है, लंबित पड़ा हुआ है, तो अदालती मामलों में भी सफलता का संकेत मिल रहा है। परिवार और दोस्त खुशी के समय और यादगार अवसरों को मनाने के लिए इकट्ठा होंगे। बच्चों के लिए भी ये दिन काफ़ी अच्छा है। पूरे परिवार के लिए ये दिन खुशियों भरा दिन रह सकता है। पारिवारिक जीवन बेहद अनुकूल होगा और बच्चों के लिए भी ये जो दिन है ये काफ़ी अनुकूल रहने वाला है। कुछ लोगों के लिए तो निवेश करने के कुछ मौके मिल सकते हैं और निवेशों से जो आपको लाभ मिल रहा है वो भी आपको इस दिन कुछ बातें पता चल सकती हैं जिससे मन में बड़ी प्रसन्नता का भाव रहेगा और एक आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। काम को करने के लिए आप उत्साहित रहेंगे। आज आपके घर का कोई करीबी सदस्य आपके साथ वक्त बिताने की बात कर सकता है, लेकिन आपके पास शायद वक्त ना हो जिसकी वजह से उन्हें बुरा लगे और आपको भी बुरा लगे। तो इन चीज़ों को थोड़ा सा मैनेज करके चलें ताकि किसी का दिल ना दुखे, इस चीज़ का ध्यान आप रखें। शाम का वक्त वाकई में आज कुछ खास होगा। शाम का वक्त घर परिवार वालों के साथ कुछ खास वक्त आप बिता पाएंगे, जिससे आपकी जो टेंशन है, जो परेशानियां हैं, वो छूमंतर होती हुई दिखाई देंगी। कुछ लोगों को अचानक से किसी यात्रा पर जाना पड़ सकता है। कामकाज के सिलसिले में अचानक यात्रा हो सकती है, लेकिन अगर कामकाज के सिलसिले में ये यात्रा होती है तो ये यात्रा आपके लिए सफल रहेगी। जो लोग काफ़ी लंबे समय से नौकरी की तलाश कर रहे हैं, आपने कहीं अप्लाई किया हुआ है, तो आपको कुछ ना कुछ अच्छी खबर सुनने को ज़रूर मिलेगी, जिससे मन प्रसन्न होगा। कुछ धर्म कर्म के काम में भी सम्मिलित होने का मौका मिल सकता है। सामाजिक कार्यों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे, मान प्रतिष्ठा बढ़ेगी। जो सिक्सटी अबव एज वाले हैं, जो रिटायर्ड लोग हैं, उनके लिए भी आज का दिन अच्छा रहेगा। अपने दोस्तों के साथ आप एक अच्छा वक्त बिता पाएंगे। अगर आप दुकानदारी करते हैं, आपकी डेली इनकम का ज़रिया है, तो वहाँ आपके जो कस्टमर हैं आप उनको अपनी बातों से प्रेरित कर पाएंगे, जिससे आपकी इनकम बढ़ने के चांसेस ज़्यादा होंगे। तो बस अपने स्वभाव को आपको नम्र बनाकर रखना है। जितना नम्र आपका स्वभाव होगा उतना अच्छा आपकी इनकम पर उसका प्रभाव देखने को मिलेगा। तो इन चीज़ों को, सभी चीज़ों को इनको ध्यान में आपको रखना है। अब वैवाहिक जीवन के हिसाब से देखा जाए तो वैवाहिक जीवन के लिए भी तुला राशि वाले लोगों के लिए बेहद अनुकूल है। आपका जो समय है वो बहुत अच्छा रहेगा। जीवन साथी अगर वर्किंग है तो उनको उनके काम के लिए बेहतर तारीफ़ मिलेगी। साथ में किसी काम के सिलसिले में ही सही, लेकिन जीवन साथी के साथ यात्रा पर आप जा सकते हैं। तो ये जो समय है ये आपके लिए काफ़ी अनुकूल रहेगा। प्रेम संबंध के मामलों में भी समय बेहद अनुकूल है, किसी तरह की कोई टेंशन नहीं दिख रही है। अब स्वास्थ्य की देखें तो स्वास्थ्य तो अच्छा रहेगा, जो कुछ पुराने थकान तनाव था उन सभी से आपको रिलीफ मिलता हुआ दिखेगा। तो अपने आप को काफ़ी फ्रेश, काफ़ी संतुष्ट महसूस करेंगे। पारिवारिक जीवन भी बेहतरीन होगा। तो आपके लिए भी आज का दिन हर मामलों में आपके लिए काफ़ी अनुकूल रहने वाला है। लगभग 80% चीज़ें आपके फेवर में रहेंगी। अब उपाय की बात कर लेते हैं। तुला राशि है, तुला राशि के स्वामी शुक्रदेव हैं। माँ लक्ष्मी का ये शुक्रवार का दिन है, तो इस दिन माँ लक्ष्मी की कृपा ज़रूर प्राप्त करें। माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना भी करें, उनको एक लाल पुष्प भी अर्पित करें। अगर कोई रोगी व्यक्ति मिलता है जिनको मदद की आवश्यकता है तो उसकी मदद आप ज़रूर करें, यह आपकी आर्थिक स्थिति को बेहतर करेगा। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।